Students, मैं विजय सिंह आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Jeena Seekho में स्वागत करता हूं। Students, आज हम डीएमएलटी की क्लास में Microbiology सब्जेक्ट के बारे में जानेंगे। Students, Microbiology kya Hai इसके बारे में डेफिनेशन हम लोग पहले पढ़ चुके थे, लेकिन आज मैं आपको डेफिनेशन के साथ में Microbiology की डिटेल में हम लोग बातें करेंगे और उसे समझेंगे। Students, ये Microbiology सब्जेक्ट एक मोस्ट इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है जो, जो कि डीएमएलटी के Students इसे पढ़ते हैं और इसमें अच्छी खासी नॉलेज आपको होनी चाहिए। और मैं कोशिश करूंगा अपने तरफ से कि आपको Microbiology की हर वो चीज़ें अपनी इन वीडियोस में और आने वाली वीडियोस में बता सकूं, ताकि आपकी नॉलेज जो है डीएमएलटी के अकॉर्डिंग जितनी नॉलेज आपको चाहिए Microbiology की, उतनी नॉलेज मैं आपको प्रोवाइड कर सकूं। तो चलिए Students, अब हम ज़्यादा समय ना ख़राब करते हुए चलते हैं अपने टॉपिक पे। Introduction की अगर हम बात करें तो microbiology term was introduced by French chemist Louis Pasteur. Students, ये जो Microbiology टर्म के बारे में हमें Louis Pasteur जो कि फ्रांस के केमिस्ट थे, उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया Microbiology के साथ में। The word microbiology constitute by micobe-biology. पहले ये जो वर्ड था वो Microbiology के नाम से फेमस था। Microbes are the organism, microbes का मतलब ऑर्गेनिज्म थे, जो कि micro-organism जिसे हम कह सकते हैं। टू स्मॉल जो कि बहुत छोटे थे, इसीलिए मैंने आपको बताया कि इसको micro-organism से भी हम लोग डिनोट कर सकते हैं। और ये ऑर्गेनिजम्स थे जो वो टू स्मॉल, टू छोटे थे और उन्हें हम बहुत छोटे थे, microbes बहुत छोटे थे। The term microbe is now replaced by the term micro organisms, जो कि कुछ समय के बाद microbe टर्म जो है वो रिप्लेस कर दिया गया और उसकी जगह पे micro-organisms को जोड़ा गया। Biology is the science that deals with the study of animal and plant life. और इस तरह से अगर हम बात करें तो ये जो है Biology जो होता है वो साइंस की एक शाखा है और जिसमें हम animal and plant life के बारे में पढ़ाई करते हैं, स्टडी करते हैं। Microscopic form of life are present in vast number everywhere on earth in nearly every environment. इसके अलावा अगर हम बात करें तो माइक्रोस्कोपिक फॉर्म जो होती है वो लाइफ की जो है बहुत ही बड़ी, अगर हम गिनती में बात करें तो बहुत ही बड़ी होती है, गिनती में बहुत बड़ी गिनती में हम कह सकते हैं। जैसे कि ये एवरीवेयर हर जगह पे, ऑन अर्थ इन नियरली, अगर हम धरती के नज़दीकी की बात करें तो एवरी इन्वायरमेंट, हर एक इन्वायरमेंट में हर एक जगह हम देखेंगे, जैसे soil, water, food, air etcetera, इन सब में micro-organisms देखे जा सकते हैं। लेकिन हम इन्हें देखने के लिए इन आँखों से नहीं देख सकते, उसे देखने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट की यूज़ होती है। तो अब हम इस तरह से आगे बढ़ते हैं। तो आगे इसमें है the majority of these micro organism are not harmful to humans. इनमें से कुछ जो होते हैं, majority of these micro organisms are not harmful to human, यानी कि कुछ जो है हार्मफुल नहीं होते हैं और कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि हार्मफुल होते हैं। तो Students, मैं बताना चाहूँगा कि मेरी एक वीडियो में पीछे किसी बच्चे ने कमेंट किया था और मुझसे एक क्वेश्चन पूछा था कि सर पैथोजन और नॉन पैथोजन में क्या फ़र्क है। तो मैंने वैसे Students उस क्वेश्चन का जवाब उनके कमेंट में दे दिया था। अगर वो मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनको मैं बताना चाहूँगा कि इससे पहले पैथोजन और नॉन पैथोजन मैं डिस्कस कर सक कर चुका हूँ और मैंने उनके कमेंट के नीचे उनका जवाब दे दिया था। तो Students, आज मैं फिर बताना चाहूँगा कि पैथोजन और नॉन पैथोजन, यहाँ पे भी मैंने बात की, कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो कि हार्मफुल होते हैं बॉडी के लिए और कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो कि हार्मफुल नहीं होते हैं हमारी बॉडी के लिए। जैसे कि अगर हम बात करें तो कुछ ऐसे बैक्टीरिया हमारी बॉडी में पाए जाते हैं, बॉडी के अंदर पाए जाते हैं, जो कि इंटेस्टाइन में या अदर ऐसे जगह जगहों पे पाए जाते हैं जहाँ पर वो बैक्टीरिया हमारे इंटेस्टाइन में या कहीं पाए जाते हैं। तो वो बैक्टीरिया जो होते हैं, जैसे मैं अगर एग्जांपल तौर पे बताऊं तो इकोलाई, इकोलाई एक ऐसा माइक्रो ऑर्गेनिज्म या बैक्टीरिया कहें, बैक्टीरिया है जो कि हमारी बॉडी के अंदर पाया जाता है और हार्मफुल नहीं है। और कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो कि हार्मफुल होते हैं, कुछ ऐसे वायरस भी होते हैं जो कि हार्मफुल होते हैं। तो यही फ़र्क है पैथोजन और नॉन पैथोजन में। तो Students, उम्मीद है आपको पैथोजन और नॉन पैथोजन में इसका मतलब समझ में आया होगा। तो Students, मुझे बहुत खुशी होती है जब इस तरह के बच्चे मुझसे कुछ क्वेश्चंस पुटअप करते हैं और मैं आने वाली वीडियोस में आपके इन क्वेश्चंस के जवाब इस तरह से टॉपिक आने पर देता रहूँगा। तो चलिए Students, हम चलते हैं अपने टॉपिक पे। Students, मैं टॉपिक पे जाने से पहले आपको पैथोजेनिक और नॉन पैथोजेनिक की एक डेफिनेशन बताना चाहूँगा। सबसे पहले सबसे पहले pathogen micro organism that can cause disease. ये पैथोजन जो होते हैं, ये इसमें जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आते हैं वो जो है दैट कैन कॉज डिजीज़, ये जो है डिजीज़ को बनाते हैं या डिजीज़ को बना सकते हैं। तो ऐसे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो पैथोजेनिक होते हैं, पैथोजन होते हैं। और नॉन पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, micro-organisms होते हैं, वो ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि आपके डिजीज़ को कॉज नहीं करते हैं, जिसे हम लोग कह सकते हैं micro organism do not cause disease, जो कि कॉज नहीं बनाते हैं। तो ऐसे में ये पैथोजन और नॉन पैथोजन दो तरह के होते हैं। अगर हम बात करें नॉन पैथोजेनिक की, तो इसमें एग्जाम्पल क्या है? ई कोलाई। ई कोलाई एक ऐसा एग्जाम्पल है जो कि नॉन पैथोजेनिक की है। ये कॉज नहीं, मतलब कि डिजीज़ को नहीं बनाता है, डिजीज़ नहीं बनाता है, तो ये नॉन पैथोजेनिक होता है। तो Students, इस तरह से हमने आज Microbiology की Introduction को पढ़ा। Students, एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये पैथोजेनिक और नॉन पैथोजेनिक जो आपके सामने ये मैंने डेफिनेशन लिखी है, ये डेफिनेशन आप लोग सिर्फ अपने माइंड में रखिएगा, क्योंकि एक बच्चे के कमेंट को मैंने देखा तो देखने के बाद उस कमेंट के ज़रिए मैंने सोचा कि यहाँ पे micro-organisms की बात आ रही थी, तो मैंने सोचा कि इस माइक्रो ऑर्गेनिज्म में इस चीज़ को क्लियर कर लूँ, तो इसलिए मैंने इस चीज़ को क्लियर किया। तो आप लोग Students जो पीछे मैंने नोट्स दिया था उसी तक नोट्स पे लिखिएगा, ये आप नॉलेज बेस पे अपने नोट्स के पीछे इसको नोट कर सकते हैं। और Students, अब इसके बाद इस टॉपिक को हम आगे करेंगे, तो फ़िलहाल आज के लिए इतना काफ़ी है और आज आप लोग इतना ही याद करिए। रोज़ की तरह मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी इस टॉपिक की, चाहे तो आप वहाँ से नोट्स तैयार कर सकते हैं। वहाँ से आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इस नोट्स की स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, और या आप उसके ज़रिए आप नोट्स को अपनी नोटबुक पे नोट कर सकते हैं। तो Students, आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको टॉपिक समझ में आया होगा। और Students, आज आप लोगों को मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जो Students डेली मेरी वीडियोस देख रहे हैं, मैं डेली ही डेली ही आप लोगों के लिए डीएमएलटी के लिए और इसके बाद मैं ओटी के लिए वीडियोस अपलोड करता हूँ। तो जो Students रेगुलर मेरी वीडियोस को देख रहे हैं उनको तो पता ही होगा, और जो Students न्यू आ रहे हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद आ, मैं जब भी लाइव आता हूँ या मेरी वीडियोस अपलोड होती हैं तो आपको सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, तो मेरी वीडियोस जब मैं लाइव पढ़ाने वाला होता हूँ या मेरी वीडियो जब अपलोड होती हैं तो आप तक नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन पहुँच जाएगी। तो इस तरह से आप लोग हमारे साथ जुड़िए और मैं अपने तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि इजी वर्डिंग में, सिंपल लैंग्वेज में आपको नोट्स प्रोवाइड करवा सकूँ, आपको समझा सकूँ।
Students, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye students, take care.